आज मैं आपके साथ इस वीडियो में बहुत आसान सा और बेसिक सा डाइट प्रेंट शेयर करूगी जिसके थो आप अपना वेट लोज कर सकते हैं असलाम लेकूम, I am consultant dietitian अरमीन मुनीर सबसे पहले आपने करना यह है कि pre morning यानि नाशते से पहले आपने walk करनी है हाफ ओर की कर सकते हैं 15 मिनट की जितना आपका stamina है आप कर सकते हैं उसमें आपने सबसे पहले जो आपने food intake करना है उसमें एक चमच ज्वाइन और एक इंच दारचीनी का टुकरा आपने और उसको सुबा 1.5 लीटर पानी में उसको mix करके सारा दिन उसको sip-by-sip लेना है उसके बाद breakfast की तरफ आते हैं जिसमें आप एक oblanda भी ले सकते हैं जिसके साथ आप एक low fat milk का एक glass ले सकते हैं और उसके साथ आप 7 बादाम भी ले सकते हैं जो दूसरा है वो मैं आपके सा जादा नहीं होना चाहिए उसमें आप green leaf vegetables एड कर सकते हैं और साथ में अगर आप चाहिके बहुत जादा शुकीन है तो आप low fat milk लेके बगहर बलाई के दूद लेके आप उसको चाय बना सकते हैं जिसमें चीनी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए आप जो खालिस शहद मिलत मिक्स फूट्स भी ले सकते हैं 200 ग्राम या उसके इलावा आप तहीं का एक कप भी ले सकते हैं जो low fat होना चाहिए उसके बाद आते हैं लंच पे जिसमें आपने raw vegetables का salad बनाना है और उसमें उस बावल में आपके पास tomato, cucumber, onion होना चाहिए और उसके इलावा उसमें आप काले cider vinegar जरूर एट करें क्योंकि वो आपके hormonal balance के लिए बहुत जरूरी है उसके बाद आते हैं mid evening snack पे आप उसमें एक cup green tea ले सकते हैं और उसके इलावा आप एक handful काले भूनेवे चने भी ले सकते हैं जो के आपके weight list में बहुत effective है वो protein का fiber का बहुत अच्छा source है उसके बाद dinner पे dinner में आप hand-sized chicken ले सकते हैं जो के 113 ग्रैम से जादा नहीं होना चाहिए और उसके इलावा आप उसको cook कर सकते हैं या आप उसको boil कर के use कर ले उसके इलावा उसमें आपने small sized bowl लेना है raw vegetables का यानि आपने salad की form में उसको इसको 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 बहुत effective रहेगा उसके लेट नाइट cravings like आप 10 बजी की करीब आप आदा कब दूट का इस्तमाल कर सकते हैं और उसके इलावा आपने कोई processed food इस्तमाल नहीं करना आपने natural sources की तरफ रहना है ताकि आप असानी से अपना वजन कम कर सकें शुक्रिया